नमस्कार, स्वागत है आप सभी का DECODE EXAM में। समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी के मॉक टेस्ट में आज ये बारहवां मॉक टेस्ट है, जिसमें हम लोग अति महत्वपूर्ण तीस प्रश्नों को जो सामान्य हिंदी के सिलेबस के अनुसार हैं उनको सॉल्व करेंगे, उनकी पूरी व्याख्या भी देखेंगे। अगर आप समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे Video Lectures प्रोग्राम से जुड़ सकते हैं। इसमें आपको पूरे कोर्स यानी पूरे सिलेबस के अनुसार subject wise, topic wise lectures provide कराए जाते हैं, उनके PDF में नोट्स प्रोवाइड कराए जाते हैं, साथ में आपको Test Series प्रोवाइड कराई जाती है। तो अधिक जानकारी के लिए आप nine five zero six seven four two five four six पर RO/ARO Foundation course लिखकर WhatsApp कर दीजिए और आपको रिप्लाई में सारी जानकारी दे दी जाएगी। चलिए शुरू करते हैं आज का मॉक टेस्ट। पहला प्रश्न है हमारा, विलोम की दृष्टि से इस वाक्य को पूरा करना है। यानी यहाँ पर जो है, जो रिक्त स्थान है, इसमें विलोम शब्द आएगा। स्वच्छ चांदनी बिछी हुई है अवनी और डैश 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 के तल में। तो अवनी का विलोम शब्द आपको यहाँ पर भरना है। आप ये समझ गए होंगे पढ़ के। तो अवनी का विलोम इसमें से क्या होता है? मेदनी, इला, व्योम या अंबर। सही उत्तर क्या होगा मित्रों? सही उत्तर होगा इसका अंबर। अवनी मतलब धरती, धरा या पृथ्वी, और उसका जो है विपरीत क्या हो जाएगा? अंबर यानी आकाश। अगला प्रश्न, आदृत का विलोम शब्द आपको इसमें देखना है कि कौन सा नहीं हो सकता है। यानी तीन शब्द ऐसे दिए हुए हैं जो आदृत के विलोम हैं, एक ही शब्द ऐसा दिया हुआ है जो आदृत का विलोम नहीं हो सकता है। तो इसमें से आदृत का विलोम कौन सा नहीं हो सकता है? डी ऑप्शन, विषादृत जो है ये आदृत का विलोम नहीं हो सकता है। बाकी जो है अनादृत, निरादृत या तिरस्कृत, ये तीनों ही जो है आदृत के विलोम शब्द हैं। अगला प्रश्न, विलोम की दृष्टि से अशुद्ध युग्मों की पहचान करनी है। इसमें चार युग्म दिए हुए हैं, आवृष्टि का अनावृष्टि, यज्ञ का सर्वज्ञ, उन्मूलन का निर्मालन, आसक्त का विरक्त। तो इसमें से आपको ये बताना है कि कौन सा अशुद्ध युग्म है विलोम शब्दों का। तो अगर आप ये देखेंगे, अज्ञ का सर्वज्ञ नहीं होता है, उन्मूलन का निर्मालन नहीं होता है, बाकी सभी सही हैं, यानी बी ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा। तो अज्ञ का विलोम क्या हो जाएगा? विज्ञ हो जाएगा, और उन्मूलन का विलोम क्या हो जाएगा? रोपण हो जाएगा। तो इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, उद्दत का विलोम शब्द जो है बिल्कुल सटीक इसमें से आपको चुनना है कि इसमें से उद्दत का विलोम क्या है। उद्दत को जो है आप अगर सामान्य अर्थों में इसका अर्थ समझे तो उद्दंड होता है। तो उद्दत का विलोम इसमें से क्या है ये आपको बताना है। तो उद्दत का विलोम होता है विनीत। उद्दत के और सारे भी विलोम शब्द होते हैं जिनको हम जानेंगे।
तो इसमें से तो विनीत है, विनीत का सामान्य अर्थ नम्र या शिष्ट होता है। बाकी विलोम शब्द देखिए, सौम्य भी इसका विलोम होता है, विनीत होता है, अनुद्दत होता है और विनत भी इसका विलोम शब्द होता है। अगला प्रश्न, स्तुति शब्द का विलोम शब्द इसमें से हमको छांटना है। स्तुति का विलोम क्या हो जाएगा? किसी की स्तुति करना, यानी किसी की जो है उसकी बड़ाई करना, उसका जो है वंदन करना, तो उसका विलोम क्या हो जाएगा? निंदा। सबसे सटीक विलोम शब्द जो है इसमें निंदा होगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द की पहचान करनी है। तो इसमें से चारों को ध्यान से पढ़िए, इसमें तत्सम क्या है ये आपको बताना है। आप, आरसी, आमा और ईख में से तत्सम शब्द क्या है? तो इसमें अगर हम ध्यान से देखेंगे तो सी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। आमा एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव क्या होता है? आम्ब होता है। बाकी आपका जो है तत्सम क्या होता है? आत्मा होता है। आरशी का आदर्शिका होता है। ईख का इक्षु होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से अर्ध तत्सम शब्द क्या होते हैं? तो जिस तरह से तत्सम होते हैं, तद्भव होते हैं, और तत्सम और तद्भव के जो बीच के शब्द होते हैं, काफ़ी ज़्यादा प्रचलित ये नहीं होते हैं, उनको हम अर्ध तत्सम शब्द कहते हैं। तो इसमें से अर्ध तत्सम शब्द का उदाहरण क्या हो जाएगा? धर्म। डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। अर्ध तत्सम शब्द उन संस्कृत शब्दों को कहते हैं जो प्राकृत भाषा बोलने वाले उच्चारण से बिगड़ते बिगड़ते कुछ और ही रूप के हो जाते हैं। तो इसको देख लेते हैं, जैसे ऊर्ध्वतन का उपटन, एकाशीति का इक्यासी, ये जो है तद्भव तत्सम हो गए, अमूल्य का अमोल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, साखी का मूल तत्सम शब्द क्या है? चारों ऑप्शंस को ध्यान से देखिए, एक साक्षी, शार्द, शिक्षा या शर्षप। तो इसमें से साक्षी का मूल तत्सम शब्द क्या हो जाएगा? साक्षी हो जाएगा। ए ऑप्शन हमारा यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चारों विकल्पों में से विषम की पहचान करनी है। तो इसमें से आप विषम देखिए कौन सा हो जाएगा, क्योंकि तत्सम और तद्भव के अनुसार जो है आप इसको अच्छे से समझ सकते हैं। तो ग्राहक, गणन और गृध, ये सभी क्या हैं? ये सभी तत्सम शब्द हैं। एक शब्द इसमें से तद्भव है, गुफा, जो अलग है, यही इसका सही उत्तर हो जाएगा। गुफा का अगर हम तत्सम शब्द देखेंगे तो क्या हो जाएगा? गुहा हो जाएगा। बाकी शब्दों में जैसे ग्राहक क्या है, ये तत्सम है, तो इसका तद्भव क्या हो जाएगा? गाहक हो जाएगा। इसी तरह से गणना का गिनती हो जाएगा तद्भव, और ग्रध का जो है तद्भव गीध हो जाएगा। अगला प्रश्न, कफोड़ी का तत्सम जो है, सॉरी, तद्भव शब्द इसमें से क्या है? तो कफोड़ी एक तत्सम शब्द है और उसका तद्भव इसमें से क्या है? चारों ऑप्शंस को ध्यान से पढ़िए, कौड़ी, कोढ़ी, कोहनी या कोठरी। तो इसमें से सही उत्तर क्या हो जाएगा? कोहनी। सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है और विगत वर्षों में जो पूछे गए हैं प्रश्न उनको मिलाकर ये बनाया गया है। तो इनमें से कौन से सही हैं? समुद्री सांप में घातक परंतु कीमती जहर पाया जाता है। क्या इसमें तीन विशेष और दो विशेष, तीन विशेषण और दो विशेष्य हैं? इसी तरह से सुगंधित कस्तूरी के लोभी शिकारी राजस्थानी हिरणों का अवैध शिकार करते हैं। इसमें क्या तीन विशेषण और चार विशेष्य हैं? भले और महान लोग उचित और संयमित व्यवहार करते हैं। तो इसमें भी आपको देखना है कि चार विशेषण या दो विशेष्य हैं। तो इसको आप जो है ध्यान से पढ़ेंगे तभी जो है इसको, इस प्रश्न का उत्तर दे पाएंगे। तो इसमें समुद्री सांप में घातक किंतु कीमती जहर पाया जाता है, इसमें तीन विशेषण दो विशेष्य हैं, ठीक है। भले और महान लोग उचित एवं संयमित व्यवहार करते हैं, इसमें चार विशेषण दो विशेष्य, ये ठीक है। ये वाला ऑप्शन जो है यहाँ पर ठीक नहीं है। तो इस तरह से एक और तीन सही होने के कारण उत्तर तो हमारा सी हो जाएगा, लेकिन इसका आपको ये भी पता होना चाहिए कि किस आधार पर दिया गया है। तो जो पहला वाक्य था उसमें तीन विशेषण है, समुद्री, घातक व कीमती, और दो विशेष्य हैं सांप और जहर। दूसरे वाक्य में चार विशेषण क्रमशः हैं, सुगंधित, लोभी, अवैध और राजस्थानी, और चार विशेष्य हैं दूसरे वाक्य में, कस्तूरी, शिकारी, हिरण और शिकार। जो तीसरा वाक्य दिया हुआ था भले और महान लोग वाला, तो उसमें चार विशेषण हैं, भले, महान, उचित और संयमित, ये विशेषण शब्द हैं, और दो विशेष्य हैं, लोग और व्यवहार। तो इस तरह से हमारा जो है ये जो सही उत्तर था सी ऑप्शन था। अगला प्रश्न, चार शब्दों के आगे उनके विशेषण दिए हुए हैं जिनमें से एक विकल्प सही है उसे आपको चयनित करना है। तो एक तरह से ये क्या है, ये विशेष और विशेषण के जोड़े दिए हुए हैं, इसमें से कौन सा सही है विकल्प ये आपको देखना है। राजनीति का राजनीतिक, राष्ट्र का राष्ट्रीय, आयु का आय, समर का सामरिक। तो सही क्या उत्तर हो जाएगा इसमें, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। समर का सामरिक जो है ये बिल्कुल ठीक है। बाकी जो विकल्प थे उनको सही विकल्प, उनके सही उत्तर जान लीजिए। आयु का विशेषण आयुष्मान, राजनीति का राजनीतिक और राष्ट्र का जो है राष्ट्रीय होना चाहिए। अगला प्रश्न, मयंक गलत चाल चलता है। इस वाक्यांश में गलत चा, चाल किस सब शब्द जो दिया हुआ गलत चाल किस क्रिया विशेषण का उदाहरण है या किस प्रकार का क्रिया विशेषण है? तो क्रिया विशेषण के भेद के आधार पर आपको इसका उत्तर बताना है। गलत चाल जो है क्या है, एक रीतिवाचक है, क्योंकि वो एक रीति बता रहा है कि चाल कैसी है, गलत है। तो सी ऑप्शन इसका जो है करेक्ट होगा। अगला प्रश्न, किस शब्द में ईला प्रत्यय अगर लगा दिया जाए तो वो विशेष से विशेषण बन जाएगा, और इसको आप ध्यान से सोचिए तो तुरंत आपका उत्तर आ जाएगा। चमक में ईला लगाने से क्या बन जाएगा, चमकीला।
तो जो है यही हमारा सही उत्तर है, चमक से ईला विशेषण लगा, ईला प्रत्यय लगाने पर ये विशेषण बन जाएगा चमकीला। अगला प्रश्न, निम्नलिखित मिश्र वाक्यों में कौन सा वाक्य विशेषण उपवाक्य है? विशेषण उपवाक्य का मतलब क्या हुआ? जहां पर जो है विशेषण का प्रयोग हुआ है। तो अगर आप सारे वाक्यों को ध्यान से पढ़ेंगे तो नीचे के तीनों में विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है, इसमें ही विशेषण का प्रयोग हुआ है। लखनऊ जो उत्तर प्रदेश की राजधानी है, एक ऐतिहासिक नगर है, तो इसमें जो है विशेषण का प्रयोग किया गया है, तो इसलिए ये विशेषण उपवाक्य है। अगला प्रश्न, किस विकल्प में सभी कमल के पर्यायवाची हैं? तो इसके लिए आपको कमल के पर्यायवाची अच्छे से याद होने चाहिए। सभी इसमें से कमल के पर्यायवाची वाला समूह कौन सा हो गया? बी ऑप्शन, कंज, अंभोज, कोकनद, ये सभी जो है कमल के पर्यायवाची शब्द हैं। बाकी में जो है कमल के पर्यायवाची एक साथ कहीं नहीं दिए गए हैं। अब इस प्रश्न में जितने भी और विकल्प थे उन पे भी विचार कर लीजिए, वो बहुत ज़रूरी है आपको जानना। तो पहले तो कमल के सभी पर्यायवाची को देख लेते हैं, यहाँ पर ये होना चाहिए। तो कमल के अन्य पर्यायवाची हैं पद्म, राजीव, अरविंद, अंबुज, सतदल, नलिन, सरसिज, नीरज, पंकज, सरोज, जलज, पुंडरीक व कंज। तामरस के जो है पर्यायवाची या तामरस एक अनेकार्थी शब्द एक्चुअल में वो एक से ज़्यादा शब्दों का पर्यायवाची होता है। कमल का भी होता है, सोना का भी होता है, तांबा का भी होता है, धतूरा का होता है, इसीलिए ये शब्द बार बार पूछा भी जाता है। अर्कजा जो शब्द दिया हुआ है ये भी एक तरह से अनेकार्थी शब्द है। इस सूर्य की कन्या को अर्कजा कहते हैं। मुख्य रूप से यमुना का पर्यायवाची अर्कजा होता है और ताप्ती के लिए भी जो है अर्कजा का प्रयोग होता है। वहिन जो शब्द दिया हुआ था ये आग का समानार्थी या पर्यायवाची है। कमल के आपने देख ही लिए कंज, कज, अंभोज, कोकनद। कल्पवृक्ष के पर्यायवाची देख लीजिए, क्योंकि कल्पतरु आपसे पूछा गया है प्रश्न में। तो देवदारु, सुरतरु, मंदार, पारिजात, कल्पुद्रम, देववृक्ष, सुरुद्रम और कल्पतरु। पारिजात भी आपसे ऑप्शन में पूछा है। आम के पर्यायवाची ये क्यों है? क्योंकि आपसे एक शब्द पूछा गया है मनमथालय। मनमथालय जो है आम या आम के पेड़ के लिए प्रयोग होता है। तो आम के पर्यायवाची शब्द हो गए आम्र, रसाल, सहकार, अमृत फल, अंबु, सौरभ और मादक। कौशिक के अनेकार्थी शब्द क्या हैं? विश्वामित्र के लिए भी कौशिक का प्रयोग होता है, नेवला के लिए भी होता है, उल्लू, सपेरा और इंद्र। तो कौशिक शब्द जो है एक अनेकार्थी शब्द है। इसी तरह से करदम भी जो है एक अनेकार्थी शब्द है। पहले अर्थ में जो है ये कीचड़ के पर्यायवाची होता है। जैसे कीचड़ के अन्य पर्यायवाची क्या है? करदट, कर्द, कीचड़, दलदल, पंख, कादो, चहला, कीच, मैल, मल, कूड़ा। दूसरे अर्थ में ये पाप या अपराध का पर्यायवाची होता है, पाप, कलुष, अघ, अपराध। तीसरे अर्थ में ये छाया का भी पर्यायवाची होता है। चौथे अर्थ में कर्दम ऋषि हुए हैं उनका जो है नाम है ये, और पांचवें अर्थ में ये मांस का पर्यायवाची है। तो ये एक अनेकार्थी शब्द है। इसी तरह से कानन शब्द आपसे पूछा गया है प्रश्न में, तो कानन जो है जंगल का पर्यायवाची, विपिन, कानन, वन, अरण्य, गहन, कांतार, बीहड़ और विटप। अगला प्रश्न देखेंगे, आकाश गंगा का पर्यायवाची है। तो आकाश गंगा के कई सारे पर्यायवाची हैं, स्वर्ग नदी, सुर नदी, मंदाकिनी, ये सभी जो है आकाश गंगा के पर्यायवाची हैं। तो इस तरह से हमारा ऑप्शन जो है डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अग्नि का पर्यायवाची शब्द इसमें से कौन सा है ये आपको बताना है। तो अग्नि का पर्यायवाची इनमें से क्या हो जाएगा? धनंजय। ए ऑप्शन जो है सही है। बाकी मेघपति, विप्लव, कौशिक ये अलग हैं। तो अग्नि के पर्यायवाची जो है धनंजय तो है ही है, उसके अलावा कृशानु, हुतासन, ज्वलन, अनल, दहन और ज्वाला भी है। यहाँ पर एक बात और ध्यान रखिएगा कि धनंजय जो शब्द है ये एक अनेकार्थी है, इसमें ये अर्जुन का भी पर्यायवाची है, अग्नि का भी पर्यायवाची है, तो इसको ध्यान रखिएगा। मेघपति इंद्र का पर्यायवाची है, विप्लव आप जानते हैं क्रांति को कहते हैं, कौशिक जो है उल्लू का पर्यायवाची है। कौशिक के बाकी पर्यायवाची अभी हमने पीछे डिस्कस भी किए हैं, ये भी एक अनेकार्थी शब्द है। अगला प्रश्न देखेंगे, विषण, खिन्न, उद्विग्न ये किसके पर्यायवाची शब्द हैं? तो विषण, खिन्न, उद्विग्न ये सभी उदास के पर्यायवाची हैं। ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा एक कामदेव का पर्यायवाची है? अब इनमें से आपको कामदेव के पर्यायवाची बताने हैं। तो कामदेव का पर्यायवाची इनमें से कौन सा हो गया? पुष्पधन्वा। पुष्पधन्वा जो है कामदेव का पर्यायवाची है। बाकी शब्दों पर भी अभी हम विचार करेंगे। कामदेव के अन्य पर्यायवाची हैं मन्मथ, मनोज, आत्मभू, कंदर्प, अनंग, रतिनाथ, मदन। बाकी आपका अलंकेश शब्द दिया था, तो अलंकेश जो है कुबेर का पर्यायवाची है। बाकी पर्यायवाची आपके सामने लिखे हुए हैं, इसको भी देख लीजिएगा। गणेश के लिए एक पर्यायवाची का प्रयोग होता है महाकाय, जो आपके प्रश्न में पूछा गया है। इसी तरह से बीभत्सु विरजई, ये जो है पर्यायवाची शब्द है अर्जुन का। तो सभी शब्दों पर विशेष ध्यान दीजिए, इस, इस ऐसे शब्द हैं जो पूछे जा सकते हैं आपसे। अगला प्रश्न, वाक्यांश के लिए एक शब्द दिए हुए हैं चार, इसमें से असुमेलित युग्म की आपको पहचान करनी है। जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके उसको असूर्यम पस्या कहते हैं, बिल्कुल ठीक। जो कुछ भी ना जानता हो उसको अज्ञ कहते हैं, इसी से शब्द बनता है अज्ञानी। जिसकी पहले से कोई आशा ना हो उसको अप्रत्याशित कहते हैं। तो ऑप्शन हमारा अपने सहारे पर रहने वाला आत्मनिर्भरी, ये गलत है, तो सी इसका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। अपने सहारे पर रहने वाला जो वाक्यांश है उसके लिए एक शब्द होता है स्वावलंबी, ना कि आत्मनिर्भरी।
अगला प्रश्न, कुछ खास शर्तों पर किसी कार्य को करने का जो समझौता है उसको क्या कहते हैं? बेलदारी, ठेकेदारी, संविदा या कर्मठता। तो उसको क्या कहते हैं हम जो है संविदा कहते हैं, जिसको हम इंग्लिश में कॉन्ट्रैक्ट के नाम से जानते हैं। ये कुछ खास शर्तों के तहत जो है किया जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे। दो युग्म दिए हुए हैं आपको, इसमें आपको वाक्यांश के लिए एक शब्द के अनुसार बताना है कि कौन से सही हैं कौन से गलत हैं। युद्ध की इच्छा रखने वाला योद्धा क्या सही है? नहीं, गलत है। किसी पर विजय प्राप्त करने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु, ये सही है। तो इस तरह से कौन सा विकल्प हमारा सही होगा? केवल दो, बी ऑप्शन जो है यहाँ पर करेक्ट होगा। युद्ध की जो इच्छा रखने वाला व्यक्ति होता है उसको युयुत्सु कहते हैं। और युद्ध की इच्छा केवल अगर इच्छा पूछा जाएगा तो उसको हम क्या कहेंगे? युयुत्सा कहेंगे। तो दोनों ही तरह से जो है प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न, वाक्यांशों और उनके लिए प्रयुक्त शब्दों के निम्नलिखित युग्मों में से सही युग्म का हमको पहचान करना है। तो अपना मंतव्य साधने वाला परमार्थी गलत दिया हुआ है, जिसका उच्चारण न किया गया हो समुच्चरित, ये भी गलत है। जिसका कोई शत्रु न जन्मा हो शत्रुविहीन, ये भी गलत है। सही कौन सा है? अनुचित बात के लिए किए जाने वाला आग्रही आग्रह करने वाला दुराग्रही कहलाता है। बाकी जो है जो गलत थे उनका सही रूप जान लेते हैं। अपना मंतव्य साधने वाला व्यक्ति स्वार्थी होता है, जिसका उच्चारण न किया गया हो उसको कहते हैं अनुच्चरित। जिसका कोई शत्रु न जन्मा हो उसको कहते हैं अजात शत्रु। अगला प्रश्न, जो एक जगह से दूसरी जगह ना ले जाया जा सके तो इसके लिए एक शब्द का क्या प्रयोग करेंगे आप, ये आपको बताना है। सदावर्त, स्थावर, सार्थक और स्थानीय में से। तो जो एक जगह से दूसरी जगह ना ले जाया जा सके उसके लिए एक शब्द होगा स्थावर, बी ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट होगा। बाकी सदावर्त जो शब्द है उसके बारे में जान लीजिए। ऐसा स्थान जहाँ खाना फ्री में मिलता है, मुफ्त में मिलता है, उसको भी कहते हैं, या दूसरे अर्थों में दीन दुखियों को भोजन देने की जो व्यवस्था होती है, क्योंकि दीन दुखियों को अगर भोजन दिया जा रहा है तो वो मुफ्त में ही दिया जाएगा, तो उसको हम सदावर्त कहेंगे। अगला प्रश्न, निम्नलिखित वाक्यों में से एक वाक्य शुद्ध है। पेड़ की पत्ता गिरा गिरी, पेड़ में से पत्ता गिरा, पत्ता गिरा पेड़ों से, या पेड़ से पत्ता गिरा। तो स्पष्ट रूप से आप देख सकते हैं डी ऑप्शन करेक्ट होगा, पेड़ से पत्ता गिरा, यही इसमें जो है शुद्ध है, बाकी सभी जो है अशुद्ध दिए। अब इसमें से आपको शुद्ध वाक्य बताना है चारों वाक्यों में से, तो ध्यान से आप पढ़ लीजिए, तब आप जो है इसका उत्तर दीजिए कि कौन सा वाक्य इसमें से शुद्ध है। तो इसको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले जो है जो शुद्ध है उसको बात कर लेते हैं।
उस समय चरखा चलाना भी एक अनुशासन था, ये बिल्कुल सही है। बाकी में गलतियां हैं, क्या-क्या गलतियां हैं ये हम देख लेते हैं। रोगी अपनी कमजोरियों के कारण, तो यहाँ पर कमजोरियों के कारण नहीं, कमजोरी के कारण उठ तक नहीं पा रहा था। अब राजपथ की सड़क, तो राजपथ का अर्थ ही है कि उसमें सड़क शब्द या पथ जुड़ा हुआ है, तो सड़क यहाँ पर नहीं प्रयोग होगा। राजपथ से झांकियाँ वापस लौट गईं, ये सही हो जाएगा। शिकारी उस पर गोली चलाई पर वह शेर बच निकला, ये भी गलत है। क्या सही होगा? शिकारी ने गोली चलाई पर शेर बच निकला, तो ये सही होगा। बाकी जो है सब गलत दिए हुए थे उसमें। अगला, निम्नलिखित में से एक वाक्य अशुद्ध है। अब इसमें अशुद्ध वाक्य को आपको देखना है कौन सा अशुद्ध है, तो पहले हम इसका उत्तर देख लेते हैं, फिर इस पर चर्चा करते हैं कि कौन सा गलत है तो क्यों गलत है। आम सभा में प्रत्येक वर्गों के प्रतिनिधि उपस्थित थे, ये गलत है। क्या होना चाहिए? जब वर्ग वर्ग प्रत्येक शब्द जुड़ा हुआ है तो वर्गों नहीं आना चाहिए। आम सभा में प्रत्येक वर्ग के प्रतिनिधि उपस्थित थे, इतना जो है इसका पर्याप्त है। बाकी सभी जो है ये वाक्य जो है दिए हुए हैं ये सही दिए हुए हैं। अगला प्रश्न, नीचे दिए गए शब्दों में से किसकी वर्तनी शुद्ध है ये आपको बताना है। तो इसमें से वर्तनी शुद्ध वाला शब्द कौन सा हो जाएगा, आप ध्यान से देखेंगे तुरंत समझ जाएंगे। पहला ऑप्शन द्वारका, ये जो है शुद्ध वर्तनी है, बाकी सभी की वर्तनी अशुद्ध है। इनका शुद्ध रूप देख लेते हैं। पूज्यानिया गलत है, सही क्या है? पूजनीया या पूज्या शब्द जो है सही होता है। फिर अंतर ध्यान, इस तरह से जो है वर्तनी अशुद्ध है, इसका सही वर्तनी क्या है? अंतर ध्यान, इस तरह से। अहिल्या शब्द गलत है, सही शब्द क्या है? अहल्या। अगला क्वेश्चन, इनमें से एक की वर्तनी अशुद्ध है। अशुद्ध वर्तनी वाला इसमें से शब्द कौन सा है? तो अधीन सही लिखा है, भागीरथी भी और अनुग्रहित भी सही लिखा है। जागृत जो है ये गलत लिखा हुआ है। जागृत जो है कैसे सही लिखा जाता है? या तो जागृत इस तरह से लिखा जाता है, या जागृत लिखा जाता है, या जागृति लिखा जाता है। तो ये तीनों ही इसके शुद्ध रूप हैं जिनको आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों इस तरह से आज के इस लेक्चर में हम लोगों ने तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल किया पूरी व्याख्या के साथ में। अगर आपने पिछले वीडियोस को नहीं देखा है इस श्रृंखला के तो निश्चित रूप से आपको देखना चाहिए और लगातार रिवीजन भी करना चाहिए, जिससे आपका जो है ये सामान्य हिंदी वाला पोर्शन जो है काफ़ी अच्छा हो सके। तो अभी के लिए इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद।